मा, अब तो छे महीने का हो गया हूं, मा, कुछ मज़ेतार खाने को दो ना अले, अले, चल, तेरा हाफ हैपी बड़े मनाते हैं, खिचडी तुझे खिलाते हैं चे महीने के शिशु को दूद के साथ साथ पौश्टिक खाना भी चाहिए जैसे गाड़ी दाल के साथ चावल, हरी सबजियां, खिचडी, पीले और नारंगी, फल और सबजियां, दही, घी और तेल धी रज रखे, धी रज रखे, मा से कहना धी रज रखे शुरू में तीन से चार चम्मच खिलाएं, धीरे धीरे मात्रा बढ़ाएं, एक कटोरी दिन में दो बार खिलाएं साथ से आठ महीने के बच्चे को दो कटोरी नौ से ग्यारा महीने के बच्चे को तीन कटोरी और बारा से चौबिस महीने के बच्चे को चार से पांच कटोरी खिलाएं रोते हैं, उगलते हैं, नचाते हैं, दोडाते हैं खाना देखकर इमू बनाते हैं आप ही बताएं, फिर क्या करें? अरे, बच्चे की भूख के इशारे समझो, खेल कूच से बहला फुसला के खाना खिलाओ, घर के सदस्य की मदद से बच्चे को बहला के खिलाओ, पहले दूद पिलाओ, फिर खाना खिलाओ, और जब बच्चा बीमार पढ़ जाए, खाना ना खाए, तब उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में मा का दूद पिलाएं, और जब बच्चा ठीक हो जाए, तो उसे एक कटोरी खाना ज़्यादा खिलाएं, ताकि बच्छा फिर से हटा कटा तंदुरूस्थ हो जाए तभी तो आँखे कान खोल के सुनना पूपोशन से न जूजे मुन्ना सभालगी है द्यान से सुनना सभालगी है सभालगी है सभालगी है